हेलो शुडेंट गुड मॉर्णिंग गुड मॉर्णिंग गुड मॉर्णिंग आप सभी बहुत अच्छे होंगे और आज हम लोग मिल रहे हैं आपके यूट्यूब चैनल फिजिक्स आइडिया पर आज की परली लैक्चर परली क्लास में हम लोग पढ़ेंगे वाउट दर न नुकिलियस यानि आज हम लोग सबसे पहले पढ़ने वाले हैं किस टॉफिक के बारे में तो नुकिलियस के बारे में पढ़ने वाले हैं आज हम लोग कौन से टॉफिक के बारे में पढ़ने वाले हैं नुकिलियस के बारे में पढ़ने वाले हैं तो सबसे पहले कि आपको टोटलमास और उसकी टोटल पोजीट इव चार्ज पर्जेंट होता है कि नुकलीयस किसी एटम का वह सेंटल बाह्ट है जा एटम की पुजेटि आज टोटल पोजेटीव चारज और Almighty टोटल मास परचिंट होता है उसे आपका एक निकलियस है यह आपका क्या है एक एक ए hpmectom है और इस date हम का एक सेंट्रल पार्च ले लिया ओं कोषिवर का सेंट्रल पार्च है और यहां पर नाफ होग सेंट्रल जैसे के आप जान सकते हैं कि अ यह जो होता है तीन तरग fundamental particle से बना होता है और वो तीन fundamental particle है पाला है proton दूसरा है neutron और तीसरा है electron तीन fundamental particle पाला proton दूसरा electron तीसरा neutron तो proton जो होता है वो पोजेटिव चार्ज होता है निलॉट्रोन पर कोई चार्ज नहीं होता है —no charge और इलॉक्ट्रोन पर निगतीव चपघ्र यानि जो हमारे die nam hootay weons वो उनके तीन fundamental particle होता है proton निउट्रॉन और पोट्रों की बात करें तो पुजेटिव चार्ज होते हैं न्यूट्रों चार्जलेस होता है अगर मास की बात करें तो पोट्रों का मास होता है 1.67 x 10 देपाँ पौब माँनस 27 kg कि तो एक पर माइनस 27 चीठ थीग है यहां आप ऻोगया इसीपक न्यूट्रों की बात करें तो इसका और मास लगब कितना ही होता है थोड़ा से स्लाइट्ली ग्रेटर देन अउता है न्यूट्रों का मास थे पॉट्रों स्थिक होता है ठीक है ल सब्सक्राइब हम लोग इक्वल ही मानते हैं काल्कुलेशन में ठीक है और इलोक्टॉन की जो मास होती हो थी यह 9.1 इसे सेंट्रल पार्ट का जो चार्ज होगा और पोजेटिव होगा और यह जो बाहर यह जो सेर्कूलर पार्ट दिखाए इसको में बता है इसमें उल्युक्तान रिवाल्व करता है रानुदा नुकिलियस नायभी के चार ओर कोर्ण औि घुमता है इल्वक्टरॉ तो हम लोग यहां पर क्या बोलते हैं यह जो आ fem पार्ट होता है यह इस सेंटरर्फ जर्ब डिवाद लता है क्यों, क्योंकि बिलॉंग करेगा यह बिलॉंग करें लोट पनक की नुकिलियस में है और इलक्टॉन के पास ठीक है मास बहुत कम होता है इलक्टॉन के पास मास बहुत कम होता है लेकिन होता तो है प्रोटॉन और नुटॉन के तुल्ला में इलक्टॉन की मास बहुत कम होती है लेकिन ऐसा तो नहीं क्यों होता नहीं है मास तो होता है हाँ कम सही लेकिन होता तो है तो जो इलोट्रॉन बाहर है उनका मास तो बाहर है वह तो है निसेंटल पार्ट पर इसलिए टोटल मास नहीं ब बोल सकते है लगबत all time बोल सक्ते यह सबसे पहले हम यच आंगे कि अन्येक साने थैण कि इसको तो नीकलियस is the central part of atom nucleus atom क्या है central part है at which total positive charge and almost and almost total mass of atom to be taken concentrated ऐसा माना जाता है कि यहां पर total positive charge और लगबग total mass है तो चलिए सबसे पहले differential ले लेते हैं यह आपका objective में काम करेंगे इसको याद कर लिजिएगा पली सबसे पहलें जाने थे about the nucleus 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 is central part of atom nucleus is central part of atom at which at which total positive charge at which total positive charge at which total positive charge of atom of atom to be present भी लिख सकते है concentrated भी लिख सकते है located भी लिख सकते है to be present तो सबसे पहला हम यह जानेंगे कि what is nucleus what is nucleus nucleus is central part of an atom central part of an atom and atom at which total positive charge and almost total mass of atom to to be present मतलब atom के वह central part जहां पर atom का total mass almost total mass और total positive charge क्या होता है concentrate होता है तो उसी को हमलों क्या करते और एटम भी एस्पेरिकल होता है nucleus is spherical as well as atom is also spherical तो देखिए यहां पे नुकिलियस भी आपका एस्पेरिकल होता है और साथ में atom भी आपका एस्पेरिकल ही होता है ठीक है दा radius order the radius order of nucleus is 10 to the power minus 15 meter जो radius order होता है nucleus कव कितना होता है तो 10 to the power minus 15 meter होता है कोई problem है यहां तक यहां तक problem नहीं होनी चाहिए आपको पता है आपको पता होना चाहिए जो atom होता है atom जो वो और neutral होता है atom कैसा होता है atom नूट्रल होता है atom आपका neutral हता है जबकि निकेलियस जो होता पोजेटीब चार्ज आइसा क्यूं होता है क्योंकि एटम्ट जो होता है उसमें पोट्राण भी णोतें और इलोक्ट्राण भी धो मैं आपके प्रो जाज दितना प्रोड़ाधी प्रोटान हें और रिजल्ट क्या होगा जीरो तो इसलिए एटम जो होता है न्यूटल होता है बात करेंगा नुकलियस का तो नुकलियस पर पोटोन और नुटोन होता है और पोटोन पोजेटिव चार्ज नहीं होता है इसलिए आपका नुकलियस क्या होता है पोजेटिव चार्ज हो जाता है ठ हो दा एटम अए डा एटम इस नेटर्ल कीजिए आटर्बोंता लिट्र निूट्रल हता है बट कि निकलीज़ बट से पूजीटिव चार्ज नेकिन निकेलियस कैसा होता है है पूजीटिव चार्ज कोई प्रोबलम है को निए आपको तो यहां तक हो गया देख सकते हैं अगर लेना चाहते आप ले सकते अगला टोफिक अब हम लोग पढ़ेंगे size of nucleus अगला टोफिक किया हम लोग का तो size of nucleus size of nucleus जब size of nucleus की बात होती है तो generally हम लोग radius calculate करते हैं क्या करते है radius तो जो हमारे scientist जो रदर फोर्ट थे वो different types of element और इटम पे जब research किये तो नोंग ने क्यादेगा कि जो एलोमिंट का या किसी भी एटम का जो भॉलं था वह atomic mass number क्याम मास नमबर के ड्रपरूपोशिनल ता एक यह सब्सक्रेसि को फैब सब्सक्राइब इसमें होलियम है हिलियम का मित तो दो एक मित परोंबर बरावर होता है और उसका मास नंबर जो होता है वो 4 होता है जो कि number of photon और number of neutron के sum के बरावर होता है जैसे lithium है तो lithium का atomic number 3 होता है और mass number 7 होता है इस इट मिज़ फोटॉन plus neutron equal to 7 तो उसमें proton तो 3 होता है क्योंकि atomic number के बरावर होता है लेकिन 4 Newton होते हैं तो इस तरह से देखा गया कि जिस एटम या जिस इलमेंट का मतब मास नंबर अधिक था उसका बॉलूम अधिक था यानि जो बॉलूम उप एटम था डारेक्टली प्रोपोर्शनल टू क्या था मास नंबर यह हमने रदरफोर्ड आपने एक्सपरिमेंट में देखे जब रदरफोर्ड थे रीकटली प्रोपोर्शनल मतलब इसका मास नंबर जादा उसका फॉलूम भी मस्टिसका मास नंबर कम उसका बॉलूम भी कम चल्ए लिए पक्वार्डिंटोग्bildung रदरफोड को था वड़न in the volume of nucleus the volume of nucleus is directly proportional to directly professional to mass number and mass number capital M and mass number capital M capital A capital A capital A that is that is directly proportional to mass number the you know nucleus is asperical nucleus is asperical nucleus asperical nucleus asperical or and और यह इसकी मालीचे ऐसे रेडियस तो जब यह स्पेयर होता है तो इसकी वॉलूम क्या होनी चाहिए पाई आर इस्कुराइश या 4 x 3 पाई आर कीव नौडाउट सबको पता होगा कि जो स्पेयर होता है उसका वॉलूम जो होता है 4 x 3 सब्सक्राइब देटिट्ली प्रोपोस्चनल टो जाएगा आगर हम इसको लिखना चाहे तो ऐसे लिख सकते हैं आरक्यू डारेक्टली प्रोपोस्चनल टू आज एक किसी भी कौंस्टेंट करें आर्छस यह जो टर्म तो कोई रिलेशन में फर्क नहीं पड़ेगा अगर करने कोई फर्क नहीं पड़ता है तो तो अब इसको उपड़ कर लाते हैं फिर देखिए आप यहां पर कि यहां पर हमें इसको लिख सकते हैं अगर यह इसी को लिखे तो आर डारेक्ली प्रोपोर्शनल टोल जाएगा यह बाइट थिरी और जब इस प्रोपोर्शनल शाइन को हटाएगे तो बदले में तो कोई कॉंस्टेंट आएगा यहां कॉंस्टेंट आ जाता आर इक्वल तो आर नौट यहां कॉंस्टेंट क्या गया आर नौट और एट टू दी पावर वन बाई थिरी ठीक है दिख रहा आपको थ्वास और छोड़ा कर ले अब दिख रहा हूं मैं दिख रहा है दिख रहा है चले तो क्या आ गया आर इक्वल टू क्या आ गया इसको तो आसा हाई एकवल' तु समय कि है यहां wa नौॉट कि il यह कुछ नहीं यह तो फिर्परश्न う कुच नहीं है यह क्ट्रइका प्रोकरच्नेल कविश्टिन पर और नॉट एक प्रोपर्शनल कॉंस्टेंट है एंड इस एक्स्पेरिमेंटल वैलू एंड इस वैलू इस वन पॉइंट टू इंटू टू दी पर माइनस 15 मीटर और यह चो आप नॉट है इसकी वैलू कितनी होती है तो 1.2 इंटू दी पर माइनस 15 मीटर और इसी को हम लोग चाते 1.2 फर मी इसी को हम लोग फर मी भी बहुट लेते हैं ठीक है उमीद करें यहां तक समझ में आपको आया हो तो जैने रीम हैज साइज ओफ अगला देख लेते हैं देंसिटी ऐसे तो जब बात हो डेंसिटी का देंसिटी आप निकलियांगे तो डेंसिटी तो सबके दिमाग में होगा देंसिटी क्या तो एक रेस्वयो मासि Co यानि ऐव इसका बॉलोम के मास गाते हैं किदर रेस्वयो और मॉस और म सभम इसकोठ डेंसिटा और यहाँ पर नाम को तो नुकिलियस का, तो एक वर्ट जोड़ लेना, आया, नुकिलियस, तो लिखेंगे, दा रेश्यो ओफ, दा रेश्यो ओफ, दा रेश्यो ओफ, मास, एनि कापिटल एम, एन्ड, भॉलो, ब्रैकेट में लिखेंगे, भी, ओफ, नुकिलियस, ओफ, नुकिलियस, इसकोल, डेंसिटी ओफ, नुकिलियस, आपको पता है, डेंसिटी को कौन से लेटर से परिजेंट करते हैं, रो से, कौन से अच्छर होती है रो रो नो नहीं रो इडिस डिनोटेड वाई डिनोटेड वाई रो इसको किस लिटर से रिपरजेन करते हैं रो से मास बाई भॉलो आपको पता है कि जो निकुलियस कैसा होता है तो मास तो यह हो गया लेकिन भॉलोम हो जाएगा फोर बाई थ्री पाई यार क्यों ठीक है अब इसको पर बेज़े लिजे तो रो इक्वल्ट हो जाएगा थ्री एम आपव फोर पाई आर क्यों समझना रहा है यहां तक क्लियर है अच्छोंग इसको तो आसा हाई लाइक कर लाते हैं अब दिख रहा है तो रो इक्वल्ट किता आ गया थ्री एम भाई फोर पाई आर क्यों अगर इसकी यूनिट की बात करें तो मास का होज़ेगा के यहां से लों लिख सकते हैं दा एसाई यूनीट आफ डेंसिटी आफ नुखिलियस तो क्या हो जाएगा इसके डेंसिटी का डेंसिटी का समीट के जी पर मीटर की पर क्या जाया का मीटर की उमीद कर रहा है यहां तक तो तो यहां तक तो कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए आपको जहां तक हमें यकीन है और सिंपल है यहां तक कुछ खास नहीं है रोकर सांस नहीं है न अब यहां से गर बात करें कि इसका एक नमर में पुछ देता है कि जनरली किसी भी एटम के लिए यह एवरेज वैलू है न नुकिलियस देन्सिटी दा बैलो आप नुकिलियस देन्सिटी इस टू पॉइंट्री एटो टेंट टू थे पावर सेवेंटी केजी परिमीटर क्यू तो जो किसी भी किसी भी एटम के लिए ठीक है तो आप उमीद करते हैं यहां तक आपका किलियर होगा देन्सेटी ऑफ अगर रिएस सबसे नुकिलियर होगा देन्सिटी आउन नुकिलियर था कि आपकर दर्म नीट ? Nucleus is central part of an atom at which total positive charge and almost total mass of atom to be purchased मतलब जो Nucleus is atom का central part है जहाँ पे atom का total positive charge और almost total उसकी mass है वो पर्चेंट होती है Nucleus is a central part of an atom at which total positive charge and almost total mass of atom to be purchased जो Nucleus होता है Nucleus is Aspherical Nucleus Aspherical होता है as well as Atom is also aspherical और जो Atom होता है वोगी Aspherical होता है The radius order of Nucleus is 10 to the power minus 50 meter कितना होता है 10 to the power minus 50 meter The atom is Neutral but Nucleus is positive charge Atom जो होता है लेकिन जो Nucleus होता है वो positive charge होता है ठीक है अब यहाँ आप आज देख लेते हैं सिकेंड नंबर में हम लोग यह पड़े हैशाइ ओब निकिलिया तो आपको तो पता है कि निकुलियस के बारे में कौन बताए थे तो तो निकोलियस के बारे मताये थे रदरफ़ोड जब रदरफ़ोड डिफ्रेंट टाइप्स अफ एटम डिफेंट टाइप्स लिएस पर रिसर्च किये तो नों आप देखा कि जो एटम सब्सक्राइब और निकोलेश में पोरिमेंट में वहने यह बनाविट यहां सब्सक्राइब ऑर सनर्स कीपा सभाविक तो आप सभाविक तर पर बोलोगे शल्फर का तो शल्फर का भॉलूम भी कार्बन से ज्यादा हो ठीक है तो according to Rutherford the volume of nucleus is directly proportional to mass number यानि volume directly proportional to mass number 4 by 3 pi rq directly proportional to a और इस constant को इदर आये तो relation में कुछ एंजीन नहीं होगा तो rq directly proportional to a r directly proportional to a to the power a to the power 1 by 3 क्योंकि cube root हो जागा इदर और अगर यह square रहता थे यहां 1 by 2 लिखते तो r equal to square दिये था r not a के power 1 by 3 आ गया जा r not a professional constant है और इसकी value जो होती 1.2 फर्मी होती है ठीक है अब इसमें अगर बात करें तो थार नंबर को हम लोग पढ़े है density of nucleus क्या पढ़े density तो the ratio of mass and volume of nucleus is called density is called density of nucleus और density को रोज से denote करते हैं और यह mass by volume हो गया फिर यह formula हो गया density का unit जो होता है केजी पर meter q होता है और इसका जो numerical value होता है वो किसी इटम के लिए होता 2.3 into 10 to 17 kg per meter q तो वीडियो का feedback जरूर दीजेगा चुकि यह physics idea YouTube channel का पहला वीडियो है और अगर अच्छा लगे तो तो आसा support करिएगा शेयर करिएगा और सब्सक्राइब कर लिजेगा धन्यवाद आप सभी था मिलते हैं next class next वीडियो में